अगमान शिब ने पूछ लिया कि तुम कों हूँ? क्या चाहती हो मांग लो उसने का जितने जनम मिलें। प्रते जनम में मैं अपने पती के चरणों की सेवा करूँ। समय आया एक बार करवा का नाम उस जो पारवती जी की सहली थी उसका नाम करवा पड़ गया। करवा करकर एक साधहन परिवार में उसका जनम था पती के साथ संख में रह रही थी पती को थोड़ा शरील में शिखिलता हो गई थी और वो शिखिलता को देखकर पती को लगी प्यास जब प्यास लगी तो पाणी पीने के लिए पती सरोवर के पास पास जरा ध्यान देना इस पती गया सरोवर के पास में कई लोग करवाचोच की बहुत हसी उड़ाते हैं माताओं की बड़ी हसी उड़ाते हैं उनसे निवेदन है मेरा हमारे सनातन धर्म के जितने ब्रत हैं हमारे सनातन धर्म के इस भारत के भूमी से जितने नियम धरम जितने निकले हैं जितने वरत निकले हैं साधन निकली है ये साधर्ण नहीं है इसलिए बारवर करते हैं चंदन है इस देश की माटी तपो भूमी हर ग्राम हो हर वाला देवी की प्रतिमा बच्चा बच्चा राम है पारवती जी की वो सहली का नाम जनम लेते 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 एक बार करवा पड़ गया पती थोड़ा सशितिल था शरीर में थोड़ा रोग हो गया था पानी पीने के लिए सरोगर पर गया सरोबर में जैसे पानी पीने के लिए गया एक मगर में उस पती का पाउं पकड़ गड़ी बहुत ध्यांगी थे हनमान जी की सेवा करने से राम जी मिल जाते करवा पार्वती जी की सखी थी जनम लिया मर्तियु लोप में नाम करवा पड़ गया करवा चतुरती का ब्रत करने से अखंड़ सो भागी हो जाता है मात्र पार्वती जी की सहेली का बचार करिए इतना इतना भाव यह सेवा का प्रमान है भारत की भूनी पर जितने राम के मंदिर ने उस ते हजार गुना जादा हनवान जी के मंदिर हैं किसी ने पूझा हनवान जी के मंदिर इतने क्यों है तो कहा गया राम जी की सेवा हनमान जी ने इतनी करी कि भारत के भूमी पर सेवा पुझा गई थी इसलिए हनमान के मंदिर धेर बने वह हमारे याँ सेवा पुझा थी करवा गई करवा ने देखा कि मेरे पती का पाऊं मगर ने पकड़ रखा है करवा शुर्ष क्यों पासा थी करवा शंकर क्यों पासा थी और शंकर भावा ने जाथा करवा माता पारवती जी क्यों पासा थी क्योंकि पारवती जी की सहली पती का पाऊं खीच कर मगर पानी में लेकर जा रहा था करवा अराधना में लगे हुई थी केवल करवाने मिक्टी का एक गोल भाग ही बनाया था जिस पर पारवक्ती जी का जो नीचे का पीठी का होती है केवल नीचे का भाग का निर्मान ही करा था और करवा के कानों में शब्द पड़ गया पती के चीख निखी अवाज जाए करवा दोड़ पड़ी यह तो अब कलेंडर में छपा हुआ करवा चोट का फोटो आने लगा नी तो पहले नियम था दिवाल पर बनाई जाती था और वहाँ कुजन करी जाती थी कई माताईं जानती होगी यह आपर आज भी पहले दिवाल पर बनती थी पुरा परिवार की सोभा गिवती नाडिया वहां आकर पूजन करती थी एक जगा फिर बाद में च्छचर जाकर करवे का अर्ग दिया करती थी यह यह नियम था अब तो बना बनाया कागज जाता उस उस समय पर पती की अवाज आई, छोड़ा करवा भागी, और शिवा रादना में लगी हुई करवा, पारदना में लगी हुई करवा, भाग कर गई, पती को देखा, तो मगर खीच कर ले जा रहा था, करवा ने अपना पीर फाड़ा हाड़ कर मगर की पूछ को पकड़ कर खीचा और कितना सातित तामे बल होगा जरा भिचार करना कि मगर को खीच कर ब्रक्ष के नीचे ले गई और ब्रक्ष के नीचे नहीं जा पाई तो वही पर घाज के उपर खास कास लगी हुई थी इसलिए आज भी करवा खुट के ब्रद में आपने देखा होगा कुछ सलाखें कुछ घास कुछ खास आपको मिल जा जाए उससे एक एक कास से मातर एक घास एक कास से उसने उस मगर को बान दिया मगर हिल नहीं पाया यम के दूद आगा इसके पती तो मोट के ग्रास ले जाने यम के दूद करवा ने पूछा तुम को नो कैसे आना हुआ यम दूद करते हैं तुमारे पती का आज अंकिम दिन है अंकिम समय अंकिम पल है ये मरे गा करवा पती अगर मारना है तो इस मगर को मारो जिसने मेरे पती का पाउँ पकड़ रखा प्रान छोड़ना है तो इस मगर के छोड़िए मेरे पती के तो प्रान आफ ले जाना है सकते करवा हम अपने नियम को नहीं बगल सकते तेरे पती की अंतिम सासे हैं, वो मरेगा, मगर को अभी नहीं मरना है, मगर अभी कम से कम नो महिना और जीवित रहेगा, इसका हमारे पस्म लेख है, करवा तक ही है, सहूं, यमदूद खड़े हैं, ले जाने दे नहीं रही, कुरोद आ गया करवा तो, हाथ में जल उठाया, अगर एक दूद भी मेरे पती को उठा कर ले जाता है, तो मेशिव भक्त, माता पारवती जी की भक्त करवा, आप तो श्राप ले दूदू, सब दोड़ पड़े यमराज के पास चले गए, यमराज ने उच्छत में दोड़ कर आए हो, क्या हुआ, यमराज उचते हैं, दूद करते ह करवा अपने पती को नहीं लाने दे रही है, यमराज वहां कर खड़ा हो जाता है, करवा को समझाया, करवा तेरे पती के प्राण जा चुके है, तेरा पती हम मरने वाला है, अंती मच्छने इसको ले जाने दे, इसका आज आखरी दिन है, मगर को ले जा पर मेरे पती को नह नहीं मान नहीं पाया यमराज जब करोध परड़ गया तब करवा को करोध आया और करोध में आकर जल लेकर करवाने श्राप देना चाहा यमराज को यमराज चर्णों में पड़ गया रेंदे करवा मैं तुझे बर देता हूँ आज चतूर्थी का दिन है तेरे पती को में चीवन दान देता हूँ आज के दिन जो तेरे नाम से प्रत धरण करेगा उसका खंड सो भाग सोयम यमराज करेगा ये वो करवा चोथ का ब्रत है दुनिया के लोग भले हमारे सनातन धर्म पर उंगली उठाएं दुनिया के लोग भले हसें कि वताव करवा चोथ का ब्रत होता है पती पूजन करते हैं कोई कोई बोलता है कोई कोई बोलता है पर सनातन धर्म की ये पहल हमारे सनातन धर्म का ये आनन सुख देने वाई एक बात और कहेंगे आप ये भारत की भूमी ये मेरे हिंदोस्तान की भूमी सब्धेता और सांस्कृति की देने वाई ये सिखाती है विदेशों को भी कि नारी को किस तरह से देना चाहिए और उसका जीवन के से जीवन चाहिए ये दिखाती है कि एक नारी अपने पती को भी यम की केद से छुड़ा कर ला सकती है ये दिखाती है करवाता पती जो मगरने पाओं पकड़ रखा था प्राण चूट रहे थे वो करवा का पती जीवी पर रहे गया जीवी दोड़ कर गई मटी का पात्र रखा था मटी के पात्र में जल भर कर लाई अपने पती को क्योंकि पानी पीने के लिए ही गया था जल पीने के लिए गया था मटी के पात्र में जल भर कर जब कर लेकर आई अपने पती को पानी पिलाने लगी पती उठा उठकर उसने कहा इस जल की जरुवत तेर को है करवा क्योंकि तुने शिव राधना के लिए पारवती के अराधना के लिए मुख में कोई जल नहीं रखा पती ने जल का आच्मन अपनी पत्मी को कराया बस वही नियम आज सकत हमारे सनल अनहिंदू धर्म में चला रहा है करवा जोट का पत्मी पत्मी आच्मन कराया करवा जोट की कथा का इस विस्तार कई लोग करते हैं कथा कहां से आई का बता सकते हो इस कथा को आज की किलीब को काट कर जनमानस तक भेश सकते हो